हमारे रच्छा सूत्र चैनल पर सभी भक्तों का स्वागत है आज की हमारी कथा है महान संत बाबा नीम करूरी महाराज जी की श्री केहर सिंग जी की पत्नी को संग्रणी हो गई और बे मररान तक रूप से अस्वस्त हो चली थी पेट में कुछ भी न रह पाता था सरीर सुकुड कर केवल हड्डियों का धाचा रह गया कोई भी इलाज कारगर सावित नहीं हो रहा था केहर सिंग जी दुखी हो ठे कि अब मेरे इन छोटे छोटे बच्चों को कौन समा लेगा तब ही श्री आर पी पैस द्वारा जो दोरे पर नेनिताल जा रहे थे केहर सिंग जी ने अपनी पत्नी के स्वास्ते के बारे में सुचना महराज जी तक पहुचा दी इतनी सी पुकार थी इस गजेंद्र की अपने भगवान के प्रती और बाबाजी नी भी तब केवल इतना भर ही कहा इसमें कहने की क्या बात है केहर सिंग जी हमारा भक्त है और की पत्नी का सरीज सांथ हो गया लखनव में उनके बारे में आगे कुछ सुचा जारा होगा तभी कैची धाम में उपस्तेत बाबाजी महराज शिरीमती कमला सौनी से सुबए 10 बजे बोल उठे कि केहर सिंग की बहु पत्नी मर गई है वह बहुत दुखी है पर हम ऐसा नहीं होने देंगे कि हर सिंग हमारा भक्त है और इधर लखनव में अपनी लीला परपरदा डालने के लिए बाबाजी ने सिंग साहब की लड़की कुसम को प्रिरित कर बायू के में तबाएं कास्चरवड शिरीमती सिंग के मुँ में डाल का परंतु महराजी की लीला तो अपना काम करी रही थी और 45 मिनट मुरत रहने के बाद सिरीमती सिंग पुना जी उठी तथा उसके बाद साड़े पांच वर्स और रही इस संसार में उनका इलाज करने वाले डाक्टर को जब सिंग साहब ने धन बाद दिया तो उन्होंने क रहा मिस्टर सिंग इसमें मेरा कोई हाथ नहीं था यह तो केवल भगवत किरपा से ही बच गई हैं बाबा जी की उनसे की गई उप्त वारता सिरी मती शौनी ने बहुत बाद में लखनव आकर स्वयम केहर सिंग जी को सुनाई इससे भी आशरफूर घटना तब घटी जब उसी दिन साड़े तीन वजे साम केहर सिंग जी को स्री एस के चोधरी का गौतम पलवी लखनव से फौन मिला की बाबा जी मेरे घर पदा रहे हैं और आपको याद कर रहे हैं केहर सिंग जी के उहां पहुँचने पर ना तु ब कुछा और ना उन्होंने ही उस रोज सुबह हुई घटना का जिक्र किया आदे घंटे के भीतर दो दोरस गुल्ले एवं समोसा चाय पाकर बाबाजी चले गए एक तरफ और अब तुझा सुनकर सिंग सहाब भी घर आ गए उस दिन लखनव में बाबा जी ने किसी अन्भक् नहीं दिये तो सुबह से ही कैची धम में ही बराबर राजमान रहे आज की थी हमारी यह कथा बाबा नीम करूरी महराज जी की सभी भक्तों को अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को अब से सुब्क्राइब करें शेयर करें और लाइक करें कमेंट बॉक्स में लिख भेजें जे नीम करूरी बाबा जी महराज सभी भक्तों को हमारा नमस्कार